हाँ जी बच्चों, अब हम क्वेश्चन नंबर 8 करने जा रहे हैं और क्वेश्चन नंबर 8 है what is meant by consumer equilibrium. तो आइए बच्चों इसके आंसर को हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। बच्चे एग्जाम्पल ये है कि मैं आपको 500 रुपीस यहां पर दे रहा हूं, आपके पास में 500 रुपीस आ गए, ठीक है, और आपने ये डिसीजन लिया कि इस 500 रुपीस में अपने लिए एक शर्ट परचेज करके आप लाएंगे, ठीक है। और जनरली ऐसा होता है कि जब हम डिसीजन लेते हैं कि मुझे चीज परचेज करना है तो थोड़ा सा उसका आइडिया भी हम अपने माइंड में एक बार सेट कर लेते हैं। तो आपने किस कलर का आपको शर्ट चाहिए, कौन से कलर का ऑलरेडी है, कौन सा नहीं है, या कौन से डिजाइन का चाहिए, प्लेन में चाहिए, चेक में चाहिए, वो सब कुछ अपने माइंड में एक इमेज आप बना लेते हैं। तो ऐसे ही आपने बना लिया कि मुझे इस बजट में एक शर्ट लेकर आना है, इस कलर में नहीं है मेरे पास पे, मैं इस कलर को प्रेफर करूंगा, मैं इस डिजाइन को प्रेफर करूंगा। तो इस तरीके से अपने माइंड में आपने एक इमेज बनाई और इसके साथ साथ आपने अपने माइंड में ये इमेज, ये भी डिसीजन लिया कि आप जाएंगे कहां पर, आपके बजट में कौन सा मार्केट आपके लिए बेस्ट हो सकता है। उसके बाद आप अपने मार्केट को डिसाइड करेंगे। चलिए आपने अपना मार्केट भी डिसाइड कर लिया, क्लियर है। तो 500 रुपीस का शर्ट लेना है आपने, आपने कलर भी थोड़ा सा माइंड सेट करा है अपना, डिजाइन को लेकर के भी माइंड सेट करा और मार्केट को लेकर के भी अपना माइंड सेट करा है, और आप निकल पड़े मार्केट। अब जब आप मार्केट पहुंचे, उस मार्केट में जो पहले ही दुकान थी, पहले ही शॉप जो थी, उस पहले शॉप पे जो डमी है उसी पर आपको ठीक वही चीज आपको दिख गया जो आप सोच करके आए थे कि मैं इस कलर का लूंगा, इस डिजाइन का लूंगा, इस तरीके का मैं लूंगा। जो आप सोच के आए थे, मार्केट में एंटर करते ही फर्स्ट शॉप पे उसके डमी पर सबसे पहले नजर आपके वहीं पर गई। तो क्या आप उसको लेने का, परचेस करने का डिसीजन लेंगे? क्या आप बोलेंगे कि यार ये तो वही है भाई, पैसे तो भाई ये पैक कर दो? जनरली अगर आपको बिल्कुल आपके मनपसंद की चीज आपके सामने रखी हुई है, स्टार्टिंग में एंटर करते ही सबसे पहले कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी, तो क्या आप उसको पे कर करके वो शर्ट पैक करवा करके घर आ जाएंगे? नहीं, जनरली ऐसा नहीं होगा। आपके माइंड में पता है क्या चलेगा, ये कि यार पहले ही शॉप के आगे डमी पर मुझे वो चीज दिख गई जो मुझे चाहिए थी, इस शॉप में और पता नहीं कितनी अच्छी अच्छी चीजें हो सकती हैं, है ना। तो आप क्या करोगे, उस शॉप में आपको भले ही पसंद आ गया है, लेकिन फिर भी आप ये चाहते हैं कि इससे बेटर अगर कुछ मिल जाए, तो फिर हम वो ले लेंगे, देख लेते हैं। तो बच्चे आप यहाँ पर उससे बेटर आप देख रहे हैं और उस शॉप में बहुत सारी शर्ट्स निकलवा करके आप देखते हैं। उस शर्ट्स वहाँ पर आप जो है, आप जो वहाँ पर बहुत सारी शर्ट्स आप निकलवा करके आप चेक करते हैं कि इससे बेस्ट क्या पता मेरे इस बजट में, ये तो मेरे लिए है ही, पसंद तो आ ही गया, बट जब स्टार्टिंग में ऐसा है तो अंदर दुकान में पता नहीं क्या-क्या होगा, कितनी अच्छी चीजें होंगी, तो आप अपने उस बजट में क्या पता उससे बेस्ट चीजें सेलेक्ट कर सकते हो। तो इसीलिए आप क्या करेंगे, आप बच्चे यहाँ पर उसमें आप और भी ऑप्शंस की तरफ जाएँगे। तो शॉप में आपने और भी ऑप्शन देखने के बाद आपको उतना मजा नहीं आया, तो क्या आप उसी डमी पे जो लगा हुआ है उसको ले लेंगे? नहीं, आप सोचेंगे अंदर मार्केट में जाते हैं, जब पहले शॉप पे मुझे एक चीज ऐसी मिल गई तो अंदर मार्केट में क्या-क्या हो सकता है उसको देखने के लिए, अपने ऑप्शंस को देखने के लिए कि इससे बेटर ऑप्शंस क्या आपके पास में हैं, उस चीज को आप देखने के लिए आप मार्केट के अंदर एंटर करते हैं और पूरे मार्केट को आप घूम करके दो चार शॉप को आप चेक करते हैं। उसके बाद आप सोचते हैं कि नहीं, ये सब चीजें तो हैं, अच्छी हैं, बट जो मैंने फर्स्ट देखा था ना वही बेस्ट था, वही बेस्ट था, बिल्कुल वही सबसे बढ़िया था। देन आप फिर वहाँ जाएँगे और वहाँ जाने के बाद फिर आप उसको बोलेंगे कि आप ये मुझे दे दें, आप उसको परचेज करने का डिसीजन आप लेंगे। तो बच्चे मुझे एक बात बताइए आप, सबसे पहले जब आपको वो खरीदना ही था तो स्टार्टिंग में एंटर करते ही उसको पैक करवा करके ले जाते घर, इतना पूरा मार्केट क्यों घूमा आप, इतना समय क्यों खराब किया आपने अपना? ये इसका आंसर जरा मुझे करें, जरा इसका आंसर मुझे आप करें। जब आपको वही चाहिए था, वो स्टार्टिंग में आपको दिख तो गया था, आपको ले लेना था, फिर आपने पूरा मार्केट क्यों सर्च किया? इसलिए क्योंकि एक कंज्यूमर का नेचर ये होता है कि उसका जो भी इनकम है, जो भी गिवन इनकम है, उस इनकम में वो अपने सारे ऑप्शंस को देखता है। अपने गिवन इनकम में वो सारे ऑप्शंस को देखेगा, जो भी उसके गिवन इनकम होगी सारे ऑप्शंस को देखेगा, और उन ऑप्शन में से कंपेयर करने के बाद जब वो रियलाइज करेगा इस चीज को, जब वो श्योर हो जाएगा, जब वो कंफर्म हो जाएगा कि ये मुझे सबसे ज्यादा सेटिस्फेक्शन दे रहा है, ये सबसे ज्यादा मुझे सेटिस्फाइड कर रहा है, जब आप में ये श्योरिटी आ जाएगी देन आप परचेज करने का डिसीजन लेते हैं। स्टार्टिंग में आपको चीजें पसंद तो आ गई थी वो, लेकिन आप श्योर नहीं थे कि ये जितने भी ऑप्शंस हैं उनमें से बेस्ट है, उनमें से मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है। स्टार्टिंग में आप श्योर नहीं थे, इसलिए आपने स्टार्टिंग में परचेज करने का डिसीजन नहीं लिया।
लेकिन पूरे मार्केट सर्च करने के बाद आप श्योर हो गए, कंफर्म हो गए कि बेटा जो ये मेरे पास में अवेलेबल है यही बेस्ट है मेरे इस बजट में। जब आप में ये श्योरिटी आ जाती है ना कि जो मैं परचेज कर रहा हूं और मैं इस बजट में परचेज कर रहा हूं तो इस बजट में ये बेस्ट है, देन आप परचेज करने का डिसीजन लेते हैं। तो स्टार्टिंग में आपको चीजें पसंद थी बट आपके लिए सब में से ये बेस्ट है, ये मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, ऐसी श्योरिटी नहीं थी। सर्च करने के बाद जब आप कंफर्म हुए, आपको ये श्योरिटी आई कि ये जो आपको दे रहा है ये आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, सबसे ज्यादा आपको ये सेटिस्फाइड कर रहा है, देन आप परचेज करने का डिसीजन लेते हैं। मान लीजिए वही शॉपकीपर बोले नहीं सर ये रहने दीजिए, डमी पर हमने डमी के लिए रखा हुआ है, कोई दूसरा देख लो आप, तो आपका रिएक्शन क्या रहेगा? आपका रिएक्शन ये रहेगा कि नहीं, अगर आपको देना है तो आप ये दीजिए, अदरवाइज जो है हम परचेस नहीं करेंगे। तो जब आपको रियलाइज हो जाता है ना कि आपके बजट में ये आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल देगा, तो उस पोजीशन को आप बाय करने का डिसीजन लेते हैं और उसमें किसी भी तरीके के चेंजेस को आप अफोर्ड नहीं करेंगे। हम नहीं करते हैं। बे-, बेटा किसी एक पर्टिकुलर कंज्यूमर की बात मैं नहीं कर रहा हूं, मैं, मैं आपकी भी बात कर रहा हूं, मैं अपनी भी बात कर रहा हूं। अगर हम एक रुपए बच जाते हैं, कभी किसी मेडिकल की शॉप पे गए तो वो कहते हैं टॉफी ले लीजिए, किसमें से टॉफी निकाल लीजिए। तो चाहे मैं हूं चाहे आप हो चाहे कोई भी हो, जब एक रुपया बच गया, एक रुपया मुझे टॉफी सेलेक्ट करना है तो वहां पे बहुत सारी टॉफियां रखी हुई है, तो मैं एक सेकंड के लिए जरूर कंफ्यूज होऊंगा कौन सी निकालूं। मतलब उस समय मेरे अंदर क्या कैलकुलेशन चल रहा है, उस समय मैं देख रहा हूं कि मुझे नीड ज्यादा किसकी है, मेरा मन ज्यादा किसका है, मतलब कि मुझे ज्यादा सेटिस्फाइड कौन करेगा। उस एक रुपए को भी खर्च कर रहा हूं तो मैं यहां पर यह कंपेयर करके कर रहा हूं, ये डिसीजन ले रहा हूं कि मुझे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल कौन देगा, उस हिसाब से मैं फिर वो टॉफी को सेलेक्ट करता हूं। बच्चे CONSUMER EQUILIBRIUM का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है हाई क्वालिटी, टॉप क्वालिटी, बहुत ही बढ़िया किस्म की चीज, उन्नत किस्म की चीजें, कार मतलब Ferrari, branded shoes, branded watch. Equilibrium, consumer equilibrium, maximum satisfaction level का मतलब ये नहीं है कि टॉप क्लास के आप क्वालिटी की चीजें कंज्यूम करें। इसका मतलब बच्चे ये है कि आपका बजट जो भी है उस बजट में जो ऑप्शंस अवेलेबल है उस ऑप्शंस में जो आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल दे रहा है, अगर आप उसको परचेज करने का डिसीजन लेते हैं देन आपका इक्विलिब्रियम की सिचुएशन में आ गए। अब बच्चे आप देखिए, जो एक बहुत गरीब है, बहुत गरीब है, जो बिलो द पॉवर्टी लाइन है, वो कभी फेस्टिवल वगैरह में अपने लिए अगर कोई एक कपड़े भी लेने के लिए जाते हैं तो वो अपने हिसाब से मार्केट को वो सेलेक्ट करते हैं, उनके बजट के हिसाब से उस तरीके के मार्केट को वो सेलेक्ट कर लेते हैं। और जब उस मार्केट में जाते हैं तो क्या वो उस चीज को खरीद करके खुश नहीं होते? वो ये कहेंगे नहीं यार हमें तो अंबानी वाली चीज नहीं मिली, मैं तो ये ले रहा हूं। क्या वो खुश नहीं होते उन चीजों को खरीद के? चेहरा देखिए कितना उनका खिला हुआ रहता है, कितने खुश रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो भी इक्विलिब्रियम में, उन्होंने अपने बजट में जो भी उनके पास में ऑप्शंस अवेलेबल थे उन सभी ऑप्शंस में जो उनको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा था उन्होंने अपने उस मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल को सेलेक्ट किया है। तो बच्चे CONSUMER EQUILIBRIUM का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि आप टॉप लेवल की, आप हाई क्वालिटी की कमोडिटी का कंजम्पशन करेंगे। CONSUMER EQUILIBRIUM का मतलब है चाहे आपका इनकम लेवल लो है या हाई लेवल ऑफ इनकम है आपका, कोई सा भी इनकम लेवल है, आप अपने इनकम के अकॉर्डिंग आप अपने मार्केट में जाते हैं, उस मार्केट में उस गिवन इनकम में आप ये देखते हैं कि मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल कौन दे रहा है आपको। जहां पर आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है देन आप वहां पर परचेस करने का डिसीजन लेते हैं और आप खुश रहते हैं कि हाँ मैं इस पैसे में बहुत अच्छी चीज, बहुत बेस्ट चीज खरीद रहा हूं। कभी भी आपने अपनी लाइफ में कोई एक सिंगल कमोडिटी भी परचेस करा है तो परचेस करते टाइम पर यह आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस होता है, ये श्योरिटी होती है कि आप अपने गिवन इनकम में जो इस पैसे में खरीद रहे हो इससे बेस्ट इसके आसपास कोई चीज नहीं थी, आप ये खरीद परचेस कर रहे हो। और परचेस करने के बाद आप अच्छा फील करते हैं। क्यों? क्योंकि आपने, आपने रियलाइज किया, आपने कंपेयर किया, आपने सिलेक्शन करा, अपने गिवन इनकम में आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल क्या दे रहा है। अगर आपको बाहर लंच भी करना है और आपके पॉकेट में हंड्रेड रुपीज का बजट है तो एकदम से जाते ही कहीं पर भी बैठ के आप स्टार्ट नहीं कर देंगे लंच। आप पांच मिनट के लिए जरूर ही सोचेंगे कि आज हम क्या लंच में लें, आज लंच में क्या लें मेरे गिवन इनकम में। अब जरूरी नहीं आप फाइव स्टार पे बैठेंगे तभी आपका इक्विलिब्रियम होगा। उस हंड्रेड रुपीज में आपके पास है बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप सिलेक्शन करेंगे, मुझे ये मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल देगा एंड आप उसका क्या करेंगे, उसका आप सिलेक्शन कर लेंगे। क्लियर है? तो CONSUMER EQUILIBRIUM का मतलब ये नहीं हो गया टॉप क्लास की कमोडिटी या रिच क्लास के पीपल। CONSUMER EQUILIBRIUM का मतलब हो गया कि आपके गिवन इनकम में आप अपने लिए मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल के कोई कमोडिटी का सिलेक्शन करते हैं, देन आप उसको परचेस करने का डिसीजन लेते हैं, तो उस समय आप इक्विलिब्रियम के कंडीशंस में आ गए और उस सिचुएशन में कोई भी चेंजेस को आप अफोर्ड नहीं करेंगे। तो आइए देखते हैं आंसर में क्या है। CONSUMER EQUILIBRIUMS refers Consumer equilibrium refers to situation under which he spends he spends his given income on purchase of a commodity on purchase of a commodity in such a way that give him maximum satisfaction and he feels no urge to change. Clear है बच्चे? तो consumer equilibrium refers to the situation under which he spends his given income on purchase of a commodity in such a way that give him maximum satisfaction and he feels no urge to change. Clear है बच्चे? समझ गए? कोई डाउट किसी बच्चे को तो पूछ लीजिए। तो बच्चे यहाँ पर आप CONSUMER EQUILIBRIUM के मीनिंग को अच्छे समझ गए। अब आज से, अभी से आप कुछ भी परचेज करेंगे तो इस आंसर को जरा आप एनालाइज कीजिएगा। परचेज करने टाइम पे आप क्या करते हैं? परचेज करने टाइम पे आप जाते हैं, आप ऑप्शंस को देखते हैं, सिलेक्शन करते हैं, कंपेयर करते हैं, फिर देखते हैं कि मेरे इस बजट में मेरे लिए ये बेस्ट है बाकियों से, देन उसका फिर आप परचेज करने का डिसीजन लेते हैं और फिर उस पर कोई चेंजेस को आप अफोर्ड भी नहीं करेंगे। जब आप पे श्योरिटी आ जाती है कि ये बेस्ट है तब परचेज करने का डिसीजन लेते हैं आप। तो आप, आप भी आज के डेट में, कल के डेट में, रक्षाबंधन, इन सब चीजों में, फेस्टिवल में, दिवाली में आप परचेज करते हैं, तो परचेज करते टाइम में क्या आपके चेहरे पे मायूसी होती है कि मेरी इनकम ये है तो मैं ये परचेज कर रहा हूं, मुझे वो परचेज करता तब मैं होता? नहीं, आपकी इनकम जो भी है आप उसमें परचेज करके बड़ा हैप्पी फील करते हैं। क्यों? इसी को तो कहते हैं CONSUMER EQUILIBRIUM, क्योंकि आपको अपने गिवन इनकम में मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिला है। मेरी बात समझ रहे हैं? क्लियर है? इसको हम क्या बोलते हैं? MAXIMUM SATISFACTION LEVEL। तो एक कंज्यूमर अपने लिमिटेड इनकम को, गिवन इनकम को different kinds of goods and services पे एक्सपेंड करता है, जिससे कि उसको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिले और उस सिचुएशन पे वो इक्विलिब्रियम के सिचुएशन में आ जाता है। इट मींस वो परचेज करने का डिसीजन लेता है और उस सिचुएशन में किसी भी तरह की चेंजेस को अफोर्ड नहीं करेगा। क्लियर है बच्चे? समझ गए? तो इस तरीके का आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हो गया। अब इसके ऊपर CONSUMER EQUILIBRIUM के ऊपर ये 5 मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम में कैसे आता है और इसको अटेम्प्ट कैसे करना है, जरा उसको देखिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है।